गाइस, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने flipkart से किसी आइटम का ऑर्डर किया और आप उस आइटम को रिटर्न करना चाहते हैं, किसी भी रीज़न की वजह से आपको वो आइटम रिटर्न करना है, तो आपको उसका रिफंड कैसे मिलेगा और आप उस आइटम को रिटर्न के लिए रिक्वेस्ट कैसे डालेंगे, सारी चीज़ें दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों video स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक इस video को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले इस video को लाइक कर दीजिए और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कैसे आपने अपने flipkart पे ऑर्डर रिटर्न करने के लिए रिक्वेस्ट डालनी है। तो दोस्तों आपने flipkart की ऐप को ओपन कर लेना। ये आप देखेंगे अभी flipkart की ऐप ओपन है, इसका होम पेज है ये अभी। तो जब दोस्तों आप flipkart की ऐप ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपको एक ऊपर बटन दिखाई देगा जहाँ flipkart का लोगो होगा, तीन लाइनों वाला बटन, तो आपने इस पर क्लिक करना है। जब दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको माई ऑर्डर्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपने दोस्तों my order वाले बटन पर क्लिक करना है। जब दोस्तों आप my order वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपने जो भी ऑर्डर flipkart से किए होंगे आपको उसकी लिस्ट शो हो जाएगी। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं ये एक आइटम है, ये आप देखेंगे जो कि मुझे 26 तारीख को डिलीवर्ड हुआ था। ये आप देख रहे होंगे ये एक राइटिंग बोर्ड है, एलसीडी राइटिंग बोर्ड। तो मैंने इसका ऑर्डर किया था, बट मैं आपको इसके रिटर्न की रिक्वेस्ट डाल के दिखाऊंगा कैसे आपने रिटर्न के लिए रिक्वेस्ट डालनी है। तो दोस्तों आपने आइटम पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको ऑर्डर की डिटेल देखने के लिए मिल जाएगी और यहाँ पे आपको एक बटन देखने के लिए मिलेगा रिटर्न का। तो दोस्तों आपने रिटर्न वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जब दोस्तों आप रिटर्न वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे बोलेगा रीजन फॉर रिटर्न, यानी कि आप इस आइटम को जिसको भी आप रिटर्न कर रहे हैं क्यों रिटर्न कर रहे हैं, आपको रीजन सेलेक्ट करना होगा। तो आपका जो भी रीजन हो वो आप यहाँ से लिस्ट में से उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको इसमें रीजन सेलेक्ट करके दिखाता हूँ, रिसीव डिफरेंट कलर और स्टाइल प्रोडक्ट, ठीक है। तो फिर यहाँ पे आपको बोलेगा मोर डिटेल के लिए, तो आपने कलर डिफरेंट पे क्लिक कर देना है यहाँ पे, और आपको फिर बोलेगा कमेंट करने के लिए, तो आप कमेंट करेंगे जब ये कंटिन्यू का बटन यहाँ पे आपको दिखाई देगा, अदरवाइज ये इनविजिबल हो रहा होगा, आप इस पर क्लिक नहीं कर पाएंगे, आपको कमेंट करना ही पड़ेगा। तो क्या इशू है आपका, आप वो यहाँ पे इसमें टाइप कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपने कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करना है। जब दोस्तों आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको बोलेगा ये रिफंड के लिए what do you want in return, तो आपने रिफंड वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप रिफंड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको दोस्तों मैं बता दूं, देखिए कि ये जो मैंने ऑर्डर किया था COD ऑर्डर किया था, तो COD के केस में क्या होता है, आपको पेमेंट तो आपकी वापस मिलेगी नहीं कि आपको कैश वापस मिल जाए, तो वो जो COD का रिफंड होगा वो आपके बैंक में आपको मिलेगा। तो जब भी आप COD के ऑर्डर के रिटर्न के लिए रिक्वेस्ट डालेंगे तो आपको यहाँ पे पूछेगा आपका बैंक अकाउंट की डिटेल, क्या आप उसका पैसा बैंक में लेना चाहते हैं, तो आपको यूपीआई की या बैंक की डिटेल पूछेगा। तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, आपने दोनों में से किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे दोस्तों आपको बताऊंगा कि आपने अपना बैंक अकाउंट की डिटेल कैसे ऐड करनी है जब आप ऑर्डर को रिटर्न करेंगे। तो तो दोस्तों आपने बैंक वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट कर लेना और यहाँ पे आपको बोलेगा ऐड न्यू अकाउंट, तो आपने ऐड न्यू वाले अकाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको आईएफएससी कोड इंटर करना होगा, उसके बाद अकाउंट नंबर, उसके बाद आपको फिर से एक बार अकाउंट नंबर डालना अपना कंफर्म करने के लिए, और आपका किस नाम से अकाउंट है, अकाउंट होल्डर नेम आपको डालना है और फ़ोन नंबर आपको यहाँ पर डालना है। तो ये सारी चीज़ें आपने इंटर करनी है। इंटर करने के बाद दोस्तों आपने ऐड न्यू अकाउंट वाला बटन आप देखेंगे नीचे, उस पर क्लिक करना है। तो मैं ये डिटेल अभी यहाँ पर डाल लेता हूँ, उसके बाद आगे का क्या प्रोसेस है मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पर सारी डिटेल इंटर कर ली है। उसके बाद ऐड न्यू अकाउंट वाले बटन पर क्लिक करना है। जब दोस्तों आप ऐड न्यू अकाउंट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आपका बैंक का नेम दिखा देगा। उसके बाद आपने कंफर्म करना है। जैसे आप कंफर्म करेंगे तो यहाँ पे आपके बैंक के अकाउंट ऐड हो जाएगी सक्सेसफुली। तो दोस्तों अकाउंट डिटेल ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे अकाउंट अपना देखने के लिए मिल जाएगा, आपने उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे एड्रेस दिखा देगा किस एड्रेस से आपका पिकअप होगा रिटर्न के लिए, और फिर आपको कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले बटन पे जब आप क्लिक करेंगे तो फाइनली आपको दिखाएगा सबमिट रिक्वेस्ट के लिए, तो आपने रिक्वेस्ट के लिए बटन दबा देना है। ये जैसे दोस्तों आप सबमिट रिक्वेस्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर रिटर्न आइटम के लिए रिक्वेस्ट यहाँ पर रेज हो जाएगी। आप देख सकते हैं इस तरीके से आपके रिटर्न आइटम की रिक्वेस्ट रेज हो गई है। तो दोस्तों नेक्स्ट डे flipkart की तरफ से आपका आइटम को पिक कर लिया जाएगा। अगर किसी वजह से हॉलीडे है तो वो उसके बाद हॉलीडे के बाद पिकअप किया जाएगा, बट आपका पिकअप हो जाएगा और आपको टाइम वाइम सब कुछ दिखा देगा कि कब आपका पिकअप होगा। यहाँ पे आप देखेंगे refund will be transfer to your bank account within two business days after pickup is completed, यानी कि पिकअप करने के बाद दो दिन में आपके बैंक में आपके पैसे आ जाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आपने अपने रिटर्न की रिक्वेस्ट डाल देनी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ कि आपको ये video अच्छा लगा होगा और जो कुछ भी मैंने आज के इस video में आपको बताया सब कुछ आपको ईजिली समझ आ गया होगा। तो दोस्तों अगर आपको video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।